एक समय ऐसा था जब nitish kumar ने बाहुबलियों के सहारे अपनी सरकार बनाई थी। एक समय ऐसा भी आया कि जब nitish kumar ने उन बाहुबलियों से दूरी बनाई और एक समय ऐसा फिर आया जब nitish kumar को उन बाहुबलियों की जरूरत महसूस हो रही है। nitish kumar ने जब पहली बार सरकार बनाया तो बाहुबलियों के सहारे सरकार बनाया। पहली बार जब सत्ता पर राज किया तो उन बाहुबलियों के सहारे अपने विधायकों को सेफ महसूस करवाया कि आपको कोई खरीद फरोख्त नहीं कर सकता। जब पहली बार nitish kumar ने सरकार बनाया तो बाहुबलियों के झुंड में nitish kumar निकला करते थे। उसके जब उसके बाद जब उनकी पहचान सुशासन बाबू के नाम से हुई तो nitish kumar ने उन तमाम बाहुबलियों से दूरी बना ली और अब एक बार फिर nitish kumar को उन बाहुबलियों की जरूरत महसूस हुई और nitish kumar ने उन तमाम बाहुबलियों के साथ रखने का मन बना लिया। पहली बात, आनंद मोहन, बाहुबली नेता आनंद मोहन को nitish kumar ने अपने साथ कर लिया। बाहुबली नेता प्रभुनाथ सिंह के परिवार को nitish kumar ने अपने साथ कर लिया। बाहुबली नेता anant singh को भी nitish kumar ने अपने साथ कर लिया। और अब इन बाहुबलियों के माध्यम से 2025 को nitish kumar साधेंगे। जिस तरीके से 2005 को nitish kumar ने साधा, उसी तरीके से 2025 को भी nitish kumar इन्हीं बाहुबलियों के सहारे साधेंगे। एक कहानी यह भी है कि जब उन्हें एहसास हुआ था कि हमारे विधायकों को, को सामने वाला लेकर चला जाएगा, तब nitish kumar ने अपने विधायकों को बचाने के लिए बाहुबलियों का सहारा लिया था। एक कहानी ये भी है कि nitish kumar को जब एहसास हुआ कि हम बिहार के तीसरे नंबर की पार्टी बन गए, तो आने वाले विधानसभा चुनाव के लिए nitish kumar ने बाहुबलियों का सहारा लिया। ये कहानी इसलिए भी कि nitish kumar के दल में अब बाहुबलियों का एक झुंड दिखने लगा है। प्रभुनाथ सिंह का परिवार, आप इससे बिल्कुल इनकार नहीं कर सकते कि बाहुबली नेता प्रभुनाथ सिंह बाहुबली नहीं है, उनका परिवार अब nitish kumar के साथ है। आप इससे भी इनकार नहीं कर सकते कि बाहुबली नेता आनंद मोहन अभी बाहुबली नहीं है, अब उनका भी परिवार nitish kumar के साथ है, उनकी पत्नी अब JDU की सांसद हैं। आप इससे भी इनकार नहीं कर सकते कि बाहुबली और नेता और छोटे सरकार anant singh अभी बाहुबली नहीं है, उनका बाहुबल अब चलता नहीं है, अब वो भी nitish kumar के साथ हैं और उनकी पत्नी भी nitish kumar को समर्थन दे चुकी हैं अपनी विधायकी का। और आने वाले समय में कहा यह जा रहा है कि वो भी JDU से चुनाव लड़ेंगे, यानी कि बाहुबलियों की एक फौज जो है वो nitish kumar के साथ खड़ी हुई है। आने वाले समय में यह भी कहा जा रहा है, इस बात से भी इनकार नहीं किया जा सकता कि बाहुबली नेता सूरजभान सिंह भी nitish kumar के साथ खड़े रहेंगे।
बाहुबलियों की एक लंबी कतार जो है वो खड़ी हुई है। इससे भी इनकार नहीं किया जा सकता कि बाहुबली नेता शहाबुद्दीन का परिवार भी nitish kumar के साथ रहेगा। यानी आने वाले समय में nitish kumar की पार्टी JDU एक बार फिर से 2005 को दोहराएगी, जब nitish kumar की पार्टी JDU बिहार की सबसे बड़ी पार्टी थी। उसके पास इतने विधायक थे कि वो चाहती तो कुछ विधायकों को अपने साथ रखकर अकेले सरकार बना सकती थी। 2005 के बाद 2010 भी आया, जब nitish kumar के पास इतने विधायक आए कि nitish kumar सरकार बना सकते थे, लेकिन फिर भी nitish kumar ने भारतीय जनता पार्टी का सहारा लिया और 2015 आया जब nitish kumar थोड़े कमज़ोर हुए, और अब 2020 आया तब nitish kumar ज़्यादा कमज़ोर हुए। तो nitish kumar को एहसास हुआ कि नहीं, 2005 में हमारे पास जो विधायक थे 2010 में उनकी संख्या अच्छी खासी बढ़ी, 2015 में उनकी संख्या कम हो गई, 2020 में उनकी संख्या बिल्कुल ही कम हो गई। तो अब 2025 में उनकी संख्या बढ़ाने के लिए फिर से बाहुबलियों का सहारा लेना पड़ेगा और इसीलिए nitish kumar ने फिर से बाहुबलियों का सहारा लिया है। तीन बाहुबली नेता अभी nitish kumar के साथ हैं और आने वाले समय में बिहार के जितने भी बाहुबली नेता हैं वो nitish kumar के साथ रहेंगे, nitish kumar के इर्द गिर्द चलेंगे। आपने देखा किस तरीके से nitish kumar ने तमाम बाहुबलियों से अपनी दूरी बनाई थी, प्रभुनाथ सिंह से दूरी बनाई, आनंद मोहन से दूरी बनाई, anant singh से दूरी बनाई, और वो सभी नेता अब nitish kumar के इर्द गिर्द घूमने वाले हैं। आने वाले समय में बाहुबली नेता सूरजभान सिंह भी nitish kumar के साथ दिखेंगे और आने वाले समय में बाहुबली नेता शहाबुद्दीन का परिवार भी nitish kumar के साथ दिखेगा। यानी ये कहानी ऐसे ही चलती रहेगी। बाहुबलियों का जो जमात है वो nitish kumar के दल में नजर आएगा और nitish kumar भी तमाम बाहुबलियों के सहारे अपना सरकार चलाएंगे और उसके बाद बिहार की नंबर वन भी पार्टी बनेंगे। बहरहाल इस खबर में इतना ही। बने रहे हमारे साथ और देखते रहे The India Top.